सो, सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस चैनल Maurya Guru Academy में। आज सभी महिलाओं का मैं स्वागत करता हूं अपने इस चैनल Maurya Guru Academy में। आज बात करने जा रहा हूं इस वीडियो में सभी महिलाओं के लिए Free silai machine Yojana निकल के आया हुआ है। जी हां, भारत सरकार की तरफ से Free silai machine निकल के आया है, जिसके तहत आप लोग आवेदन करके इस Free silai machine Yojana का लाभ उठा सकती हैं। चलिए आप लोगों को बताऊंगा Free silai machine Yojana का लाभ कैसे उठा सकती हैं। भारत सरकार ने सभी महिलाओं के लिए, भारत की जितनी भी महिलाएं हैं, आप लोगों को बता दूं कि किसी भी राज्य से अगर आप हैं तो Free silai machine Yojana के तहत Free silai machine Yojana का लाभ उठा सकती हैं। जितनी भी महिलाएं हैं सभी लोगों से निवेदन है कि आप लोग कैसे आवेदन करेंगे इस वीडियो में आपको पूरा बताऊँगा। इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, आप लोगों को समझ आएगा कि कैसे आवेदन करना है, क्या क्या इसमें प्रोसेसेस है, पूरा ए से लेकर जेड तक आपको बताऊंगा। जी हाँ, ये Free silai machine Yojana का मेन उद्देश्य यही है कि जितनी भी महिलाएं हैं जो रोज़गार नहीं करती हैं वो रोज़गार घर बैठे शुरू कर सकती हैं Free silai machine Yojana के तहत। तो चलिए आप लोगों को कैसे मिलेगा Free silai machine पूरा इस वीडियो में आपको बताऊंगा। लेकिन इस वीडियो को देख रहे हैं तो एक लाइक कर दीजिएगा। जितनी भी महिलाएं हैं उनसे निवेदन है कि एक लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप चाहती हैं कि हर तरह की अपडेटें पाती रहूँ और मिलती रहे हर तरह की अपडेटें, तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी वाले बगल वाले घंटी को बटन को भी क्लिक कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि जो भी हम वीडियो बनाएंगे अगली वीडियो आप लोगों को तुरंत मिलेगा, उसका मैसेज तुरंत आपको मिलेगा। ठीक है, तो चलिए आते हैं, लेके चलते हैं आप लोगों को पूरी स्टेप बाय स्टेप मैसेज के पास, क्या मैसेज आया भारत सरकार की तरफ से, कैसे आवेदन करना है। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि देख सकती हैं यहाँ पर लिखा हुआ है पीएम फ्री सिलाई मशीन योजना 2020 Apply Online Form. मतलब आप लोगों को फॉर्म अप्लाई करना है। आप लोगों को बता दूं कि हमारे प्यारे जितनी भी महिलाएं हैं सभी लोगों के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा शुरू की गई है Free silai machine Yojana. जी हाँ, सिलाई मशीन योजना का मेन उद्देश्य यही है कि जितनी भी महिलाएं हैं सभी लोगों को उनका रोजगार प्रदान करना। देख सकते हैं आप लोगों को ये जो रेखा मैंने खींच दिया है 2020 और 21 लिखा हुआ है, इसका मतलब ये है कि 2021 तक ये चलेगा। बहुत से लोग सवाल भी करेंगे कि सर लास्ट डेट क्या है इसका, लेकिन आपको बता दूं कि लास्ट डेट 2021 तक ये योजना चलेगा। तो चलिए आपको पूरा बताता हूं। आप लोग देख सकते हैं इसके संबंधित पूरी जानकारी इसमें दी गई है। जैसे कि आपको बता दूं कि आवेदन कैसे करना है, इसकी अंतिम तिथि क्या है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म क्या है, आवेदन शुल्क क्या है, किन किन राज्यों में लागू हुआ है, ये पूरा इस वीडियो में बताऊंगा। आप किसी भी राज्य से हैं, भारत में रहती हैं, किसी भी राज्य से रहती हैं तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। चलिए आपको बताता हूं किन किन राज्यों में लागू हुआ है, आप आवेदन कैसे करना है। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि किन किन राज्यों में लागू हुआ है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। एक मिनट में आप लोगों से ब्रेक लेना चाहूँगा। आप लोगों को सबसे पहले मैं अपना परिचय बताऊंगा। मैं बिरजू कुमार, आप देख रहे हैं YouTube channel Maurya Guru academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल का नेम है Maurya Guru Academy. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जितनी भी महिलाएं इस वीडियो को देख रही हैं, जितनी भी पुरुष इस वीडियो को देख रहे हैं, आप लोगों का भी बहुत बहुत स्वागत है। आप भी अपने घर पर इस योजना का लाभ उठवा सकते हैं, अपने आपके अपने घर की महिलाओं के लिए, ठीक है। तो आप लोगों का स्वागत इसलिए कर रहा हूँ, मेरे चैनल का नेम Maurya Guru Academy, मैं बिरजू कुमार। आप देख रहे हैं इस वीडियो को, सभी लोगों को वीडियो शेयर करिएगा। अब आप लोगों को चलिए बताता हूँ कैसे आप लोगों को आवेदन करना है, किन किन राज्यों में लागू हुआ है ये योजना, सभी लोगों का जानना बहुत ज़रूरी है। तो साथियों आप लोगों को चलिए शुरू करता हूँ। बता दूँ सबसे पहले मैं आप लोगों को कि ये योजना देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश की जितनी भी महिलाएं हैं, उत्तर प्रदेश की जो उत्तर प्रदेश के राज्य की जितनी भी महिलाएं हैं आवेदन कर सकती हैं। आप लोगों को राजस्थान की जितनी महिलाएं हैं वो भी आवेदन कर सकती हैं। तमिलनाडु में भी ये शुरू हो चुका है, छत्तीसगढ़ में शुरू हो चुका है, हरियाणा में, महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश, केरला, कर्नाटक और आपको बिहार में भी शुरू हो चुका है, ठीक है। तो जितनी भी इस राज्य से रहती हैं महिलाएं, उस इस राज्य की महिलाएं आवेदन कर सकती हैं। सिर्फ महिलाएं आवेदन करें, कोई भी पुरुष आवेदन नहीं करना है। सिर्फ महिलाओं के लिए ये योजना शुरू किया गया है, ठीक है, भारत सरकार की तरफ से। तो आप लोग जितनी भी महिलाएं हैं, सभी लोगों से निवेदन है, अपने कमेंट बॉक्स में मैसेज के जरिए अपना नाम डालिए और किस स्टेट से हैं ये बताइएगा, ठीक है। तो आप लोगों को बता दिया जाए कि जो भी इस वीडियो को देख रही हैं, इस राज्य से अगर आप रहती हैं तो आसानी से आवेदन कर सकती हैं। अगर किसी और राज्य के हैं आप, तो आपके लिए कोई अगर मैसेज आएगा, अपडेट आएगा तो तुरंत हम अपनी तरफ से मैसेज कर देंगे। लेकिन आप भी अपना स्टेट का नाम जरूर डाल दीजिएगा और अपना नाम भी डाल दीजिएगा साथ ही में, ठीक है। कमेंट बॉक्स में मैसेज के जरिए आप लोगों को कोई भी मैसेज आएगा तुरंत हमारी टीम मैसेज कर देगी। सो चलिए आप लोगों को बताता हूँ कैसे आप लोगों को आवेदन करना है। इस वीडियो में पूरा आपको बताऊंगा कि आवेदन कैसे करना है। सबसे पहले आप लोगों को देख सकते हैं, आप लोगों से मैंने सबसे पहले आपको बता दूं कि आपको फर्स्ट टाइम भी कहा था इस चैनल पे न्यू यूजर्स हैं नहीं, आप देख रही हैं इस वीडियो को तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। लाल कलर का बटन नीचे दिख रहा होगा सब्सक्राइबर्स का, उस पर क्लिक कर दीजिएगा और बगल में घंटी वाले बटन को भी क्लिक कर दीजिएगा। अगला वीडियो जो भी लेके आएंगे हम, जो भी अपडेट आएगी सबसे पहले आपको उसका मैसेज मिल जाएगा। तो चलिए आप लोगों को बताता हूँ। जैसे कि आपको पता होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा मतलब योजना ये शुरू की गई है। आप लोगों को बता दूं कि जिसको आप हम सभी लोग पीएम फ्री सिलाई मशीन योजना के तहत जानते हैं। आप लोगों को बता दूं कि 2020 से 21 के नाम से यह मतलब आप लोगों के लिए भी जाने जाते हैं। मतलब आप 2020 से लेकर 21 तक आवेदन कर सकते हैं। आप लोगों के लिए बता दिया जाए कि मुफ्त सिलाई मशीन स्कीम का मेन उद्देश्य यही है कि केंद्र सरकार चाहती है हर गरीब परिवार वाली महिलाओं को सिलाई मशीन दिया जाए, ठीक है। उसके तहत आप लोग अपना रोजगार शुरू कर सकते हैं घर बैठे। सो गाइज आप लोगों के लिए बता दूं कि जितनी भी आप ग्रुप में देख रही हैं, चाहे आप अकेले देखिए, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है ना। इसकी बिल्कुल ही मत करिएगा, नहीं तो आपको थोड़ा सा भी मिस हो जाएगा तो समझ नहीं आएगा कि कैसे आप लोगों को आवेदन करना है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले आपको बता दूं कि एक लिंक मैं दिया हूं, वो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। उस लिंक पर क्लिक करते ही आपको एक पीडीएफ फाइल में फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। फॉर्म को डाउनलोड करने के बाद आप किसी दुकान पे जाके फॉर्म को प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा। प्रिंट आउट निकलवाने के बाद देख लीजिए फॉर्म कुछ इस तरह का होगा, आप लोग देख सकते हैं ये फॉर्म कुछ इस तरह का होगा, ठीक है ना।
आप लोगों को इसमें कुछ अपनी पर्सनल डिटेल भरनी होगी। जैसे कि आप लोगों को बता दूं कि नाम यहाँ भरना होगा, यहाँ पर अपना नाम भर दीजिएगा। यहाँ पर अपना फीमेल, मतलब अपना फीमेल है तो फीमेल भर दीजिएगा ज़रूर, ठीक है, मेल तो भरना नहीं है। यहाँ पूरा अपना एड्रेस भर दीजिएगा, यहाँ डेट ऑफ बर्थ भर दीजिएगा, एज अपनी भर दीजिएगा, अपना कौन सी आप कास्ट की हैं वो भर दीजिएगा। ये सब आप लोगों को भरना है। आप मतलब मैरिड हैं, अनमेरिड हैं, ये भी भर दीजिएगा। मतलब क्या है आप, अनमेरिड हैं कि मैरिड हैं, ठीक है। आप लोगों को यहाँ भरना है Free silai machine Yojana का लाभ मुझे लेना है, यहाँ पर लिख देना है Free silai machine, ठीक है। आप लोगों को कुछ इस तरह का भर के उसके बाद ये फॉर्म को आप लोगों को कुछ नहीं करना है, इसको रख लेना है। अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या-क्या आपको करना है, आगे की प्रोसेसेस पूरा जानिएगा। सबसे पहले आपको बता दूँ कि इसमें क्या-क्या चाहिए आप लोगों को। देख सकती हैं, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इस वीडियो को तो पूरा देखिएगा लास्ट तक। आप लोगों को कुछ डॉक्यूमेंट लगेंगे, जो अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट हैं तो आप आसानी से आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले मेन रूप में आधार कार्ड लगेगा आपका, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आवेदन कर सकती हैं। आयु प्रमाण पत्र लगेगा, आय प्रमाण पत्र लगेगा। यदि आप विकलांग महिला हैं तो विकलांग प्रमाण पत्र लगेगा। आप विकलांग महिलाओं के लिए भी ये आवेदन किया गया है स्वीकार। आप विकलांग महिला हैं तो भी आवेदन कर सकती हैं, लेकिन आपका वो प्रमाण पत्र मतलब सर्टिफिकेट लगेगा। नहीं है सर्टिफिकेट तो कोई बात नहीं, आपको खुद जाना होगा ब्लॉक में, ठीक है, ब्लॉक में जाना होगा। चलिए आप लोगों को पूरा बताऊंगा। आप विकलांग महिलाएं हैं पूरी वो भी देखिएगा। अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो कोई दिक्कत नहीं है। यदि कोई महिलाएं महिला अगर कोई महिलाएं विधवा हैं तो उनका भी सर्टिफिकेट लगेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके बाद सामुदायिक प्रमाण पत्र लगेगा, मोबाइल नंबर और passport size photo. अगर यदि आप विकलांग या विधवा महिला ही नहीं हैं तो आप लोगों का सिर्फ आधार कार्ड, आयु प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, सामुदायिक प्रमाण पत्र, mobile number, passport size photo, ये इतने डॉक्यूमेंट लगेंगे। यदि अगर आप हैं तो आप इसके लिए ये डॉक्यूमेंट प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट देना जरूरी है, ठीक है। तो आप लोगों के मन में सवाल ये उठ रहा होगा कि सामुदायिक प्रमाण पत्र है क्या चीज़। तो सामुदायिक प्रमाण पत्र बहुत लोगों को नहीं पता है, बहुत लोगों को पता है, तो मैं बता देता हूँ, इस वीडियो में क्लियर कर देता हूँ। सामुदायिक प्रमाण पत्र एक जाति प्रमाण पत्र है जिसके तहत आप आसानी से आवेदन कर सकते हैं। तो आपके पास जाति प्रमाण पत्र होगा, ठीक है, तो वो सर्टिफिकेट आप लोगों को सामुदायिक प्रमाण पत्र के रूप में लगेगा, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए आप लोगों को बताता हूँ। तो ये सब डॉक्यूमेंट आप लोगों को ले लेना है। ये सारा डॉक्यूमेंट जो आप लोगों को मैंने बताया, ये सब डॉक्यूमेंट लेके और जो मैंने ऊपर ये फॉर्म बताया, ये फॉर्म को आप लोगों को भर के ये सब फॉर्म को आप लोगों को अटैच कर लेना है। ये फॉर्म आप लोगों का ऊपर रहना चाहिए, आप लोग नीचे वो सब डॉक्यूमेंट और ये फॉर्म को अटैच करके एक साथ मिलाकर उसके बाद आप लोगों को अपने नज़दीकी कार्यालय में जाकर जमा कर देना है। जी हाँ, अपने नज़दीकी ब्लॉक कार्यालय, जो आप शहर से हैं चाहे ग्रामीण से हैं, मतलब आप गांव से हैं या शहर से हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ये शहर के लिए भी है और ग्रामीण लोगों के लिए भी है, ठीक है, दोनों लोगों के लिए। तो आप शहर से हैं तो अपने नज़दीकी कार्यालय या ब्लॉक में जाके जमा कर दीजिएगा। आप आपके मन में सवाल ये उठ रहा होगा, जो ग्रामीण के हैं उनको तो मालूम है कि ग्रा ब्लॉक किसे कहते हैं और कार्यालय किसे कहते हैं, उनको तो मालूम है, लेकिन जो शहर से रहती हैं उन काफ़ी कम लोगों को मालूम होता है कि ब्लॉक किसे कहते हैं या ग्राम कार्यालय किसे कहते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि शहरी जो लोग हैं उन लोगों के लिए जो आपके नज़दीकी गवर्नमेंट ऑफिस होता है उसे कार्यालय कहते हैं। तो जो गवर्नमेंट ऑफिस होता है उसमें ले जाकर आपको जमा करना होगा। तो चलिए आप लोगों को बता दूँ, ये सारा डॉक्यूमेंट ले जाके जमा कर दीजिएगा। तो वहाँ पर कोई भी अधिकारी से संपर्क करने के बाद आप लोग उस अधिकारी को ये पकड़ाइएगा फॉर्म, तो आपका पूरा फॉर्म अटैच करेगा, देखेगा, मिलाएगा, सब कुछ सही होगा तो आप लोगों को सत्यापित करेगा। सत्यापित करने के बाद आप लोगों से पूछेगा आप किस जगह की हैं, तो ठीक है, आपको अपना एड्रेस बताना है पूरा। बताने के बाद उसके बाद आप लोगों का ये फॉर्म सत्यापित करने के बाद आपको चार से पाँच दिन में Free silai machine आपको मिल जाएगा, आपके पते पर पहुंचा दिया जाएगा। तो सो गाइज, जैसे जितनी भी महिलाएं हैं आप लोगों को बता दूं एक बात और भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है। इसके तहत जितनी भी महिलाएं इस वीडियो को देख रही हैं, आपको बता दूं कि आपके आधार कार्ड के अनुसार आपका जो उम्र है कम से कम होना चाहिए बीस से चालीस वर्ष। जी हाँ, ये देख सकते हैं आईडी प्रूफ के रूप में आपका बीस से चालीस वर्ष एज होना चाहिए। अगर बीस से चालीस के बीच में आपका एज है तभी इस योजना का लाभ उठा सकती हैं, वरना नहीं उठा सकती हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर बीस से आपका आईडी प्रूफ में कम एज है तो आप इस योजना का लाभ नहीं उठा सकते। अगर चालीस से ज़्यादा हो गया आपका तो भी आप नहीं उठा सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ये मैंने बता दिया आपको, बाद में कहेंगे कि आपने बताया नहीं सर, तो ये बताना ज़रूरी था। तो जितने भी महिलाएं हैं, कैसा लगा ये वीडियो, कैसे लगी इन्फॉर्मेशन, ये ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा मैसेज के ज़रिए। और हाँ, जिस स्टेट से हैं आप मैसेज ज़रूर कर दीजिएगा। और जिस जगह से अगर अदर वीडियो अगर, अगर अदर स्टेट से हैं, आप लोगों को पता है कि सिलाई मशीन आप लोगों के लिए भी लाभ कभी भी मिल सकता है, मैसेज मिल सकता है, तो आप लोग भी अपना नाम और स्टेट का नाम ज़रूर डाल दीजिएगा। सो आएंगे नेक्स्ट वीडियो लेके। मैसेज कैसा लगा, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी जरूर बताइएगा। आपका भाई आपके साथ है, my target sorry Maurya Guru academy. जय हिंद।